अपने शहर की लेटिस खमरों के लिए नियूज को सब्स्ट्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं हमारे देश में संस्कित भासा का एक बहुत लंबा इतिहास है 5000 साल पुरानी हमारी ये भासा है और माना जाता है कि हरपा सब्बता की पतन के बाद संस्कित भासा का उदे हुआ था संस्कित भासा का उदे प्राचीन रिगवेद काल में हुआ क्योंकि इसी काल में विश्व के प्राचीन गरंत रिगवेद सामवेद दजुरवेद अतरवेद लिखे गए थे तता इन वेदों में सबसे प्राचीन वेद रिगवेद है जो कि संस्कित भासा में लिखा गया इन वेदों के लिखने वाले प्राचीन दिसी आरेन थे इसी करण इस काल को आरेन काल भी कहा जाता है संस्कित भासा को आरें की भासा कहा जाता है और मैं मानता हूँ कि ये संस्कित भाचा देवों की भाचा है ये देवों की भाचा है जिस तरह से देवी देवता अमर है उसी तरह संस्कित भाचा भी अमर है संस्कित का विकास दो चर्णों में हुआ एक बैदिक संस्किती जिसमें हमारे वेद, धर्मसास, रामायन, महावारत उतिसाद आदी लिखे गए है दूसरा पानिन दचित संस्कित जिसमें अनेक अलोकिक गरंट जैसे अभिज्यान, सकुनतलम, पतंजली आदी लिखे गए के हिंदू धन्व से सम्मंदित सभी गरंट संस्कित भासा में लिके है तता यagn बनुस््थान आदी संस्कित भासा में भी आज भी हो रहे है विद्धानों की सोद के अनुसार प्रतेक्ष रूप से संस्कित भासा का परभाव बिश्चुक्री लगवक 97 प्रुस्थ भासाओं में है ऐसा प्रमार नासा के वेग्यानिकों ने सोद में पाया कि संस्कित भासा का प्रयोग करके कंप्यूटर प्रोगामिंग को सरव न रह जा सकता है तता इस भासा के उप्योग से कंप्यूटर प्रोगामिंग में किसी प्रकार की तुट्टी नहीं हो सकती ऐसी उन्होंने सोद किया है अमेरिका के एक विश्विद्याले के अमसार संस्कित भासा में बात करने से मानों सरीर की तंत्रिका सक्री रहती ये अमेरिका के एक विश्विद्याले के प्रोफेसर का कहना है जिसमें उन्होंने कहा कि डाइविटीज, कोलुस्टार और बिले पुस्टार जैसे रोगों से राहत मिल जाती है संसार की लगवा का अन्ठानवे पुस्टार से अधिक भासाओं पर संस्कृत का प्रभाव है ये सचमुच हमारे राष्टी आदर्स वाट जो सचत बेव जैते हैं ये उसी परागारी से पुलिसरे से सभापती बहुत है संस्कृती का प्रभाव सभी भारती बहासाओं पर तो है ही इसके साथ साथ अंग्रेजी, जर्मन, फ्रेंच, इस्पेनिस, रस्यन, इंडियोनेशिया की भासा इश्राविक भासाओं की संस्कृत का भी प्रभाव है संस्कृत के वेल एक भासा ही नहीं भारत की ज्यान परंपरा एवं उसकी आत्मा है भारत की प्राचीन और बरत्माना का एक सेतु है वे विज्ञान हो, तंत्र ज्यान हो, क्रशी हो, इसथापत्य हो, खबोल सास्थ हो, वास्तु सास्थ हो, योग हो, या अरुवित दातु सास्थ हो, इन संम्मे संस्कृती ने अपने एक नई दिशा दिया है